स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल गुरुजी में आज हम तक से आठ की प्रिशनावली 2.2 का पंद्रवाँ और 16 प्रिशन हल करेंगे पंद्रवाँ प्रिशन देगी मेरे पास 300 रुपे मुल्ले के एक रुपे दो रुपे और पांच रुपे वाले सिक्के हैं यानि मेरे पास रुपे हैं 300 और सिक्के कौन कौन से हैं 1 रुपे के 2 रुपे के 5 रुपे के सभी सिक्कों का कुल मुल्ले है 300 दो रुपए वाले सिक्कों की संख्या, पांच रुपए वाले सिक्कों की संख्या की तिगुनी है, और सिक्कों की कुल संख्या एक सो साथ है, यानि कुल सिक्के तो मेरे पास एक सो साथ है, लेकिन उन सिक्कों का मुल्ले कितना है, रुपए कितने मंते हैं, तीन सो, मेरे पा एक रुपए के सिक्के हैं, दो रुपए के सिक्के हैं, और पांच रुपए के सिक्के हैं, अब यह सिक्के किस प्रकार से हैं, यह प्रुशन के अनुसार करेंगे, यह हम लिखने दाओं सिक्के, प्रुशन में आपको दे रगा है, दो रुपए वाले सिक्कों की संख्या, प तो 5 रुपए वाले शिक्कों की संख्या, आमने मान ली एक्स. अब बचके 1 रुपए वाले सिक्के, प्रिशन में देखे कुल संख्या सिख्कों की हैं 160, कुल संख्या कितनी है, 160. 60 तो बाकी बचेवे जो भी सिक्के हैं 2 और 5 के अलावो वो सभी क्या है 1 के कुल सिक्के है 160 उसमें से हम 2 रुपे वाले सिक्के गटा देते हैं कितने 3 X और उसमें से हम 5 रुपे वाले सिक्के गटाते हैं अलग अलग क्योंकि हमें देर खाये सबी a bus सभी चुर्प का मूल्य कितना है तीन शुर्पा तो पहले हम अलग-अलग सिखूं का मूल्य क्या होता थेक कि हैं साथ तो आप दो को साथ से गुणा करोगे आपके वास कितने रुपए होए चोदर रुपए तो यह होता है सिक्कों का मुल्य यानि दो रुपए के साथ सिक्की तो सिक्की के मुल्ले को और शिखों की संख्या से गुणा कर देते हैं, एक रुपे की शिखों की संख्या केतनी है, 130 माइनस 3x माइनस 1x, minus 3x minus x कितनी हो जाएंगी, minus 4x, तो ही आगे 160 minus 4x, गुणा 1, यानि शिखों की संख्या को हमने शिखेके, एक रुपे का सिक्का है तो एक से गुणा कर देंगे, दो रुपे का सिक्का है तो दो से गुणा कर देंगे क्या आजाएगा एक से गुणा करने पर कोई फरक नहीं पड़ता इसको तो यह आजाएगा आपका 160-4x दो रुपे के सिक्कों का मुल्य बरा, दो रुपे के सिख्खों का संख्या कितनी है, तीन एक्स, और गुणा कितने रुपे के सिख्खे हैं, दो रुपे के, तो तीन को दो से गुणा करोगे, तीन दूनी, छे एक्स, तीन एक्स को दो से गुणा करेंगे, छे एक्स, तो यह आ गया, दो रुपे के सिख्खो का मुल्ले 5 रुपे के सीके कितने है एक्स गोणा कितने रुपे का सीक्ख है पाच का एक्स को पांस ही गोणा करेंगी यह आ गया पांस एक्स टेक है अब इन सभी सिक्क का कुल मुल्य कितना है 30 नुपछ सभी रूपए मुल्ले जोड देजिए एक का सिक्षों का मुल्ले है 160-4 बुर्ड रुपाय बॉल्ले के यह को सिक्षों का मुल्ले 6 और 5 अद्वी मुल्ले को findet बराबर Lego अब इसको सर्यल कर लिजी है 160 प्लस के देखी X, X के 3 पद है, 1, 2, 3, 6X और 5X जुड़कर हो गई 11X, और 11X में से हमने 4X गटाया, तो बचेगा प्लस का 7X, बराबर 300, अब आप 4 वाला जो पद है, X वाला पद उसको एक तरफ रखें, बाकी संख्याओं को दूसरे पक्ष में लेजी, यह आगया 7X बराबर की दाएं पक्ष मिलेगी, इसका चिंप माइनस का हो गया, यह आगया आपके पास, 7X बराबर 300 में से 160 कटाया, 140, X के गुणा में 7 है, यह दाएं पक्ष में भाग में आ जाएगा, 7 का भाग दीजी, इसमें, 7, 2, 4, आगया बच गया, यहनि X का मान आगया 20, अब आपको अलग-लग बताना है कि कितने-कितनी सिक्के को 1 रुपे की, 2 रुपे की, 5 रुपे के हैं, तो, 1 रुपे के सिक्के, 1 रुपे के सिक्के कितने थे, 160-4, 160-4, 160-4, यह आप पहले 2 रुपे और 5 रुपे के सिक्के निकाल करके, और फिर बचे वी सिक्के हैं, वो 1 रु माइनस 4 गुणा, x का मान कितना है? 20, x का मान कितना है? 20, 160 माइनस 4 को 20 से गुणा देंगे, 20 चोका 80, और 160 में से 80 गटाएंगे, कितना जाएगा? 80, यानि 1 रुपे के कितने सिक्के हैं? 80, अब बताएए 2 रुपे के सिक्के, 2 रुपे के सिक्के कितने है? 2 रुपे के सिक्कों के संख्या, 3x, यानि हम 3 को गुणा कर देंगे, x से, x का मान कितना है था? 20, 20 दिया, 60, यानि 2 रुपे के सिक्कों के संख्या कितनी है? 60, 5 रुपे के सिक्के, पांच रुपए के सिखे कितनी थे? X यानि X का मान कितना है? 20 तो यह आ गया? 20 यानि पांच रुपए के सिखे कितनी है? 20 है सोलों अप्शन देखी एक निबंद प्रतियोगिता में आयोजिकों ने तै किया कि प्रतेक विजेता को 100 रुपए और विजेता को छोड़कर प्रतेक प्रति भागी को 25 रुपए पुरुषकार के रूप में दिये जाएंगे यदि पुरुषकारों में बांटे गई रासी 3000 रुपए थी तो कुल 63 प्रति भागीों में विजेताओं की संख्या ग्याद कीजी थोड़ा सा ध्यान से पढ़ेंगे आप समझ जाएंगे प्रशन को कि निबंद की एक प्रतियोगिता है ऐसे राइटिंग की और उसमें जो भी जीतेगा जितने भी लोग मालनों सुरू की 5 लोगों को या 6 लोगों को जितनों को भी विजेता को 100-100 रुपे मिलेंगे और बाकि जिसने भी भाग लिया है उनको 25-25 रुपे मिलेंगे और कुल रुपे बाटे जाएंगे 3,000 प्रति भागियों की संख्या है 63 यानि कुल कितने बच्चों निबंद प्रतियोगिता में भाग लिया 63 बच्चों ने भाग लिया तो हमें यह बताया कि 63 में से विजेता कौन सी है यानि जिनको 100 रुपे का ही नाम मिला वो बच्चे कितने है शुरू करते हैं माना विजेता प्रति भागी या विजेता बच्चों के संग्या एक्स है कितने बच्चे जीते एक्स कुल प्रतिभागी आपको प्रशन में दे रखाएं कितने बच्चों ने भाग लिया 63 बच्चों ने भाग लिया 6 प्रतिभागी जो विज्यता नहीं है सेश प्रति-भागी जो विजेता नहीं है उनकी संख्या कितनी होगी, कुछ प्रति भाग्यों में से विजेता प्रतिभाग्यों अब इन विजेता और सेस जो प्रति भागी है इनको खुल रुपे मिलेंगे तीने जहार लेकिन अलग-अलग विजेताओं को 100 और अन्य प्रति भागी हैं प्रुपे को मिले कुल रुपे कुल रुपे, विजेता कितने आए, X, और प्रतेक को कितने रुपे मिलेंगे, 100, यानि जितने भी विजेता हैं, उनमें 100X रुपे बाटती जाएंगे, विजेताओं के संख्या X गुणा, एक विजेता को 100 रुपे मिलते हैं, 100 को X से गुणा किया, 100X रुपे विजेताओं क सभवगण की संख्या कितनी है 63-1 जो विजेता नहीं है और इनको कितने कितने रुपे जय जाती हैं 25 कि इसको को यह दो से 20 से सैसे से 25 से 75 कर देंगे तो कुल इतने रुपेंають इनको मिलें तुबconfidence 5 से Takes the 15 क एक से पांच यू तीस और एक इकतिस गुणा आपको आता है मैं तोड़ा जल्दी कट आओ दो तीया च्छे तो चीक बारा कितना आगया यह पांच च्छे और एक साथ तीन दो पांच और एक कि थोड़ा सा मेरे दाइन तरफ लेख लिए आप ज्यान से देख लेना इसको 1575 माइनस एक्स को 25 से गुणा करेंगे 25 यह इतने रुपए शेस प्रति भाग्यों को मिलेंगे कुल रुपए कितने बाटे जाते हैं तीन कुल इनाम राशी बराबर तीन जार रुपए थी कुल इनाम राशी तीन यानि जो विजेता हैं और जो नहीं है उनको मिलाकर तीन अजार रुपए माटे जाते हैं तो अब हम प्रशन के अनुसार इसको लिख लेंगे कितना आएगा ही देखें थोड़ा सा उपर गर देगा उन उसको विजेताओं को मिले 100x प्लस शेस परती भागियों को मिले 1575 माइनस 25x और बराबर दोनों का जोड़ गितना होया तीन अजार अब आप xx के एक तरफ शाडल करेंगे और बाती संग्याएं दुछरी तरफ ले जाएंगे यहां है 100x और यह है माइनस 25x बराबर दाइंपक्ष में है 3000 प्लस 1575 आप दाइंपक्ष में लेके यह हो गया माइनस का आप प्रशनावली 2.1 से सीख सकते हैं यह कैसे सरल होते हैं 100x में से 25x गटाया यह बच गया आपके पास 75x बराबर 3000 में से 1575 गटाएंगे तो आप गटा लेना यह बचेगा 1425 25 देट इंपलाइस अब यह देखिए एक्स के गुणा में 75 है ये दाइंपक्ष में कहां चला जाएगा जाएगा भाग में यहां आ जाएगा अब हमें इसको सरल करना है किसको सरल करना है एक्स बराबर 1425 वट्टे 75 अब आपको मैंने काटना सिखाया था यानि हल करना इसको अंसर हर को लेकिन 75 का पहड़ा आपको टेबल आती नहीं होगी तो इसको आप सरल करने के लिए छोटी टेबल काम में ले सकते हैं जैसे इकाई कांक इसका भी 5 है इसका भी 5 है तो दोनों में 5 का भाग तो चला जाएगा तो आप पहले 5 से शुरू कीजिए क्या ये यहां लिख देता हूं मैं पांच एकम पांच कितना बचा दो आगे पांच लगाया 25 पांजू 25 पांच का इसी में अंशुर हर में एक सी संख्या का भाग दे सकते हैं पांच दुनी 10 बच गया 4 आगे लगाया दो पांच आठा चालिस बच गया दो पांजू 25 पांजू 25 कितना आगया ये 225 पिचासी बटे 15 और भी सरल हो जाएगा ये 15 का भाग दे दिजिए इसमें 15 एकम 15 आप अलग से भाग भी दे कर लिख सकते हैं इसको 15 एकम 15 बचेंगे तेरह आगे पांच लगाएंगे 135 15 निम्मा 135 आप ऐसे कर सकते हैं 285 में 15 का भाग देकर ऐसे भी कर सकते हैं आप 19 आएगा तो 19 एक्स क्या था हमारा विज्यता प्रति भाग्यों की संख्या तो विज्यता कितने होगे कुल कुनिस यानि कुल बच्चे 63 भाग लिया उन में से विज्यता कितने है 19 है कितने हैं टुआ में लिज्यता कितने हैं अजय है